Hello everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं history का एक chapter that is Greek and Roman civilization. अब ये chapter शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ। मुझे बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही थी, इसलिए आज ये chapter हम पढ़ने वाले हैं। ये जो chapter है कुछ लोगों को class 6 में पढ़ाया जाता है और कुछ स्कूल्स में क्लास सेवेंथ में पढ़ाया जाता है। ठीक है, आप जिस भी क्लास में हो आप दोनों के लिए ये वीडियो है। ठीक है, कोर्स सेम रहता है, कहीं पर 6 में पढ़ाते हैं तो कहीं पे सेवेंथ में पढ़ाते हैं। All right, so now without wasting any time let's get started. इसी एक वीडियो में आपको ये पूरा का पूरा chapter मिल रहा होगा line by line explanation के साथ। So let's get started. Ancient Greeks, क्योंकि हम Greek सिविलाइजेशन की बात कर रहे हैं तो उसमें बात आती है ग्रीस जगह। ये ग्रीस क्या है? ये एक जगह है, it is a place जहाँ पर एंशिएंट, अ, जो Greek सिविलाइजेशन थी वो बसती थी। The Europeans trace their cultural heritage from the Greek and Roman civilizations. The story begins with the first settlers on the island of Crete in the south of Greece. जो यूरोपियंस हैं आज के समय में, जो लोग यूरोप में रहते हैं, यूरोप इज़ अ कॉन्टिनेंट, बहुत एशिया के पास में। हम लोग कौन से कॉन्टिनेंट में रहते हैं? हम रहते हैं एशिया में। एशिया के पास एक कॉन्टिनेंट है यूरोप। तो यूरोप में लो-, रहने वाले लोग कौन है? यूरोपियंस। अब जो यूरोपियंस हैं उनके अनुसार, उनके अकॉर्डिंग उनका जो कल्चरल हेरिटेज है, ठीक है, वो कहाँ से आता है? फ्रॉम द Greek और roman civilization से आता है। सिंपल सी बात है, जो आज के यूरोपियंस हैं वो कहीं ना कहीं पिछली Greek and Roman civilization से रिलेटेड हैं। ठीक, ये स्टोरी कहाँ से शुरू होती है? The story begins with the first settlers on the island of Crete in the south of Greece. इसका ये मतलब है कि जो ग्रीस जगह है उसके साउथ में, अच्छा आपको मैं अगर डायरेक्शंस नहीं पता मैं एक बार बता देती हूँ। ये देखो, ये होता है, चार डायरेक्शंस होती हैं, चार कार्ड, अ, मेजर डायरेक्शंस होती हैं, ठीक है, north, south, east and west. ठीक है, अब चार को और डिवाइड करते हुए कुछ और डायरेक्शंस बनती हैं। चार मेजर हैं और जो दो मैंने ब्लैक से बनाई हैं वो और डायरेक्शंस हैं। ठीक है, अच्छा, अब जो ये बनी ये हो गया नॉर्थ और ईस्ट के बीच में आया, ये नॉर्थ है ये ईस्ट है, इसके बीच में जो डायरेक्शन आई वो कौन सी हो गई? इट इज नॉर्थ ईस्ट। ठीक है, मैं सर्कल हटा दे रही हूँ। नाउ लेट्स का, अ, यहाँ कौन से है? साउथ और ईस्ट। कौन सी जगह हमें मिली? South east.
ये कौन सी जगह है? साउथ और वेस्ट। कौन सी हमें डायरेक्शन मिली? South west. अब ये कौन सी डायरेक्शन है? नॉर्थ और डब्ल्यू फॉर वेस्ट, ठीक है। तो हमें क्या मिला? North west. ये आठ डायरेक्शंस होती हैं। अब जैसे लेट्स से ये हो गया ग्रीस का ये मैप हो गया, ठीक है। ये एक एक्चुअल में किसी का मैप नहीं है, I am just an example समझाने की कोशिश कर रही हूँ मैं, ठीक है। तो इसमें जो ग्रीस है उसके साउथ में एक जगह पड़ती है, एक आइलैंड है, उस आइलैंड का नाम है क्रीट, ठीक है। वहाँ से शुरू हुई थी ये स्टोरी ऑफ एंशिएंट ग्रीस, यानी ग्रीस सिविलाइजेशन वहाँ से शुरू हुआ था। The legendary King Minos developed one of the earliest Mediterranean civilizations named Minoan. ठीक है, जो ये बहुत लेजेंडरी किंग है, इनका नाम आप आगे जैसे जैसे बड़े होते जाओगे आप और पढ़ोगे अगर आप हिस्ट्री परस्यू करते हो, ठीक है। किंग माइनोस जो हैं ये एक लेजेंडरी किंग है जो कि जिन्होंने मेडिटेरेनियन सिविलाइजेशन, एक सी है मेडिटेरेनियन सी, ये आपको अगर नहीं पता तो अभी भी एग्जिस्ट करती है, सो आप गूगल पे सर्च करके देख सकते हो, वर्ल्ड मैप में मेडिटेरेनियन सी दिखती है, ठीक है। तो वहाँ पर जो सी थी उसमें जो सिविलाइजेशन हुई उसको कहते हैं मेडिटेरेनियन सिविलाइजेशन। सी में सिविलाइजेशन नहीं थी, उसके आसपास थी, ठीक है। तो वहाँ पे जो शुरुआती की जो बहुत स्टार्टिंग में सिविलाइजेशन आई थी उनमें से एक सिविलाइजेशन थी मिनोन सिविलाइजेशन, जो कि किसने आ, किसके आ, किसने डेवलप की थी? किंग माइनोस ने, मिनोस ने। It came up during the same period as the Indus Valley civilization in India. ये जो सिविलाइजेशन है मिनोन सिविलाइजेशन, ये कब आई थी? जब इंडस वैली सिविलाइजेशन इंडिया में आई थी तभी के वक्त पे ये वाली सिविलाइजेशन जो है मिनोन सिविलाइजेशन ये आई थी इन प्रेजेंट डे यूरोप कह लो या लेट्स से ग्रीस कह लेते हैं, क्रीट कह सकते हो, वो आइलैंड था जहाँ पे ये था। Major excavations in Crete and Knossos कह लो, नोसोस कह लो, it's all depends on you और आपके टीचर्स क्या कह रहे हैं स्कूल में, ठीक है। तो जो मेजर एक्सकावेशंस इन दो इस आइलैंड में और इस जगह पे, इन दोनों जगहों पे जो मेजर एक्सकावेशन, एक्सकावेशन क्या होता है, जब खुदाई करते हैं आर्कियोलॉजिस्ट, ज़मीन की खुदाई करके किया जाता है ताकि history के बारे में हम और जान सकें उस जगह की और वहाँ पे क्या हुआ करता था पहले। तो जब ऐसा कुछ करते हो आप, ज़मीन की खुदाई करते हो तो उसको कहते हैं एक्सकावेट करना, ठीक है। जो चीज़ें निकली वो एक्सकावेटेड मटीरियल एक्सकावेशंस कहलाता है, ठीक है। अब जो क्रीट और नॉसोस में जो मेजर एक्सकावेशंस हुई हैं उससे क्या दिखाई देता है? They show well planned towns with open rectangular courtyards. Courtyard पता है ना, आंगन जिसको कहते हैं, तो जो कोर्टयार्ड है वो रेक्टेंगुलर होता था और बहुत अच्छे से प्लान्ड टाउन्स थे। बैंक्वेट हॉल्स जो आज के समय में होते हैं वो उस वक्त पर भी हुआ करते थे। लिविंग क्वार्टर्स होते थे रॉयल्टी, यानी जो वहाँ के रूलर था, जो रॉयल फैमिली थी उनके लिए लिविंग क्वार्टर्स थे और स्लेव्स और आर्टिसैंस भी थे। अच्छा, अब आप यहाँ पर देखो ये मैप है, ये आपके बुक में दिया होगा, इससे मिलता जुलता है, I mean same map है, आपको बस देख के लग रहा होगा कि अलग है। थोड़े से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कुछ प्लेसेस जो आप आगे पढ़ोगे। एक तो ये देख लो, ये थ्रेस जगह है, मैसिडोनिया यहाँ पे पड़ता है, और ये देखो ये है ग्रीस, ठीक है। अभी मैंने रेक्टेंगुलर से किया है, जो ये ग्रीस है इसके साउथ में पड़ता है। एक बहुत इम्पोर्टेंट चीज़, आज के समय में ये अथीन्स एग्जिस्ट करता है, ठीक है। आ, हाँ, ये मैं बात कर रही थी क्रीट, यहाँ पे शुरू हुई थी Minoan civilization. It was where the Minoan civilization started. अब आप यहाँ पर देख पा रहे होगे इसमें और भी कौन कौन कुछ जगह यहाँ पे है। एक इम्पॉर्टेंट नॉसस जो मैं पढ़ा रही थी आपको, क्रीट, मैंने अभी बताया ये आइलैंड था जहाँ पे शुरू हुआ था, ठीक है। एंड हाँ, वन थिंग मोर इम्पॉर्टेंट, आप आगे जाके ओलंपिक गेम्स के बारे में पढ़ोगे इसी में, ठीक है। यहाँ पे एक जगह होती थी ओलंपिया, ठीक है। आ, ये देखो, ये मेडिटेरेनियन सी, मैंने आपको बताया ना मेडिटेरेनियन सी में ये शुरू हुई थी। तो ये मेडिटेरेनियन सी जितना भी ब्लू एरिया है ये मेडिटेरेनियन सी का है, यहाँ वाला जितना ब्लू एरिया है, और वहाँ पे ये आइलैंड था क्रीट के नाम से। Their remarkable architecture, art and cultural artifacts were splendid. Unfortunately, we have not been able to understand their language and script. उनका जो आर्किटेक्चर था, आर्ट एंड कल्चर थी, वो आर्ट एंड कल्चरल जो आर्टिफैक्ट्स थे, जो सामान हमें मिले हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छे थे, लेकिन उनकी जो लैंग्वेज थी और स्क्रिप्ट थी वो अभी तक हम फाइंड नहीं कर पाए हैं, ठीक है। उस वक्त पे डेफिनेटली कोई और लैंग्वेज यूज़ होती होगी, कोई और स्क्रिप्ट चलती होगी, जैसे आपने देखा होगा मेसोपोटामियन की अलग स्क्रिप्ट थी, आ, हर सिविलाइजेशन की अलग स्क्रिप्ट होती है। इंडस वैली पिक्चर्स के फॉर्म में थी, इंडस वैली सिविलाइजेशन का भी अभी तक डिस्कवर नहीं किया जा पाया है। सिमिलरली यहाँ पे जो मिनोन सिविलाइजेशन एग्जिस्ट करती थी, इसकी भी जो लैंग्वेज और स्क्रिप्ट है हम अभी तक फाइंड आउट नहीं कर पाए हैं। They were not military people and thrived on their remarkable mercantile abilities. जो मिनोन सिविलाइजेशन के लोग थे वो मिलिट्री वाले लोग नहीं थे, यानी उनकी खुद की आर्मी नहीं होती थी, और वो कैसे थ्राइव करते थे, कैसे जीते थे, on their remarkable mercantile abilities. तो ये यहाँ पे एक इमेज है, it is the palace of Knossos. ये मैंने आपको ऊपर जगह दो बताई थी, क्रीट और नोसोस, उसके साथ में ये उसका पैलेस है नोसोस, ठीक है। पांच सेंचुरीज ऑफ प्रॉस्पेरिटी, यानी अच्छी खासी अमीरी के बाद, पांच सेंचुरी, अच्छी खासी अमीरी की पांच सेंचुरीज के बाद जो पैलेस सेंटर्स थे वो डिस्ट्रॉय हो गए थे बाय एन अर्थक्वेक। और जो अर्थक्वेक कब आया था, it was in 1500 BC। अच्छा, एक बात मैं आपको एक और बताना चाहूँगी, एक जो सेंचुरी होती है उसमें कितने साल होते हैं ये शायद कुछ को पता हो, शायद ना पता हो। I am still telling you क्योंकि आपको ये पता होना चाहिए। One century is equal to hundred years. एक सेंचुरी में हंड्रेड ईयर्स होते हैं, यानी पाँच सेंचुरीज का मतलब है पाँच सौ साल तक वो लोग बहुत ज़्यादा अमीर थे, प्रॉस्परस थे। उसके बाद जो पैलेस सेंटर्स थे वो डिस्ट्रॉय हो गए by an earthquake in 1500 BCE। ये आप यहाँ पे इमेज देख पा रहे हो कि ये लायन गेट की इमेज आपकी बुक में है and that's the only reason कि मैंने आपको यहाँ पे दिखाया है, क्योंकि पिक्चर स्टडी में आ जाता है कभी-कभी। The first mainland Greek civilization was that of the Mycenaeans from the city of Mycenae, which first emerged in about 2000 BC. अभी मैंने आपको बताया कि जो मिनोन सिविलाइजेशन थी वो अर्लीस्ट सिविलाइजेशन थी, राइट? वो डेफिनेटली अर्लीस्ट सिविलाइजेशन थी ग्रीस की। लेकिन जो फर्स्ट मेनलैंड Greek सिविलाइजेशन थी, यानी जो मेन ज़मीन थी ग्रीक्स की, वहाँ से जो सिविलाइजेशन डेवलप हुई that was मिसीनियंस सिविलाइजेशन का नाम है। और ये और वो कहाँ से डेवलप हुई थी? फ्रॉम मिसीने या मिसीना, विच जो भी आप कंफर्टेबल हो वो बोलो, बस स्पेलिंग का याद रखना है आपको इन दोनों की, ठीक है। और ये कहाँ से इमर्ज हुई थी? इन अबाउट 2000 BCE, 2000 BCE के आसपास ये इमर्ज हुई थी सिविलाइजेशन मिसीनियंस की, और उन्होंने ओवर पावर कर दिया था मिनोन से। इसका मतलब वो मिनोन से ज़्यादा पावरफुल थे। मिसीनियंस और मिनोन्स जो थे उनकी सेम लैंग्वेज थी, लेकिन जो मिसीनियंस हैं उनको अर्लीस्ट ग्रीक्स माना जाता है फ्रॉम द मेनलैंड ग्रीस। जो मिसीनियंस थे उन्होंने आयरन इम्प्लीमेंट यानी आयरन के जो टूल्स हैं वो यूज़ करना शुरू कर दिया था अराउंड 1000 BCE में। जो मिसीनियंस और मिनोन्स थे उन्होंने साइमल्टेनियसली एक के, दोनों ने साथ साथ थ्राइव किया, एक साथ थ्राइव किया, एक साथ सर्वाइव किया, और जो बहुत ज़्यादा पैसे दोनों के पास थे। वहाँ पे उस वक्त पे क्या होते थे, वहाँ पे ब्यूरोक्रेट्स होते थे, आज के समय में भी होते हैं। तो उस वक्त जो ब्यूरोक्रेट्स होते थे वो रिकॉर्ड्स रखते थे, किसका? Records of tax collection, property and livestock of the people. जो ये दो सिविलाइजेशन थी, मिन, मिनोन सिविलाइजेशन और मिसीनियन सिविलाइजेशन, ये आपस में ट्रेड करती थी और साथ ही साथ जो बाकी का एंटायर रीजन जहाँ पे वो एग्जिस्ट करती थी उस रीजन के साथ भी ट्रेड करती थी। जो मिसीनियन कल्चर है वो एक, जब क्रॉप फेलियर हुआ और क्योंकि मिसीनियन की जो इकोनॉमी थी वो वीक थी, इसलिए मिसीनियन कल्चर डिक्लाइन होना शुरू हुआ और इस डिक्लाइन की वजह से ग्रीस में एक पॉलिटिकल वैक्यूम बन गया, ठीक है। हिस्टोरियंस कहते हैं, हिस्टोरियंस जो Greek के लिए जो पीरियड ऑफ टाइम था 1100 BCE to 800 BCE, इसको हिस्टोरियंस ग्रीस history में डार्क एज कहते हैं। ये आपको पीरियड याद करना पड़ेगा, it's an important one mark question, ठीक है। डार्क एज क्यों कहते हैं? क्योंकि मिसीनियन कल्चर डिक्लाइन हुआ, सिविलाइजेशन एंड होने वाली थी, मतलब बहुत एंड तो नहीं बट हाँ बहुत ज़्यादा कल्चर डिक्लाइन कर गया उनका, क्रॉप फेलियर हुआ, इकोनॉमी उस वक्त वीक थी, और इन सब रीजंस की वजह से ग्रीस में एक पॉलिटिकल वैक्यूम बन गया, ठीक है। सेवन फिफ्टी बी सी ई तक, जब तक सेवन फिफ्टी बी सी ई की बारी आई उस वक्त तक जो ग्रीक्स थे उन्होंने अपने आप को ऑर्गेनाइज कर लिया था इनटू इंडिपेंडेंट स्टेट्स और पुलिस। पुलिस नहीं कहा मैंने, मैंने कहा पॉलिस, दोनों अलग वर्ड्स हैं, ठीक है, स्पेलिंग का ध्यान रखना। ओके, सो मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ, देखो आज के समय में India is divided into states, ठीक है, लेकिन वो जो स्टेट्स हैं वो इंडिपेंडेंट भी हैं और डिपेंडेंट भी हैं ऑन दी सेंट्रल गवर्नमेंट। जो स्टेट्स हैं वो किसके अंडर फंक्शन कर रहे हैं? जो स्टेट गवर्नमेंट है, प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट और पार्लियामेंट, इन सब के अंडर काम कर रहे हैं, राइट। उस वक्त भी ये सिस्टम था, बट हर एक सिटी स्टेट अपने लिए रिस्पॉन्सिबल था, उसका कोई सेंट्रल ऐसा नहीं था, सेंट्रल गवर्नमेंट टाइप, ठीक है। तो साढ़े सात सौ बीसी जब तक आई, सेवन फिफ्टी बी सी ई जब तक आई, तब तक ग्रीक्स ने अपने आप को ऑर्गेनाइज कर लिया था अच्छे से। डार्क एज के बाद एक ऐसा समय, एक ऐसा एरा शुरू हुआ जहाँ पे जो ये इंडिपेंडेंट सिटी स्टेट्स या फिर यूं कह लो पॉलिस जो थे, they emerged as the centre of a new culture around 600 B C E. वो इमर्ज हुए एज सेंटर, जो एक नया कल्चर है उसके सेंटर, अ, के लिए एक तरह वो डेवलप हुए अराउंड 600 बी सी ई। जो सिटी स्टेट्स थे जो ये डेवलप हुए, they consisted of an urban centre. उसमें एक अर्बन सेंटर होता था जिसके में घर होते थे, पब्लिक बिल्डिंग्स होती थी, और जो ये पब्लिक बिल्डिंग्स और हाउसेस थे ये घिरे हुए थे, सराउंडेड थे किससे? बाय फील्ड्स, जो ज़मीन होती है उससे घिरे हुए थे, ठीक है। ये मैं ज़मीन जो बात कर रही हूँ इट इज़ फार्मिंग वाली जो ज़मीन होती है, ठीक है, वो वाली ज़मीन। तो फार्मिंग के लिए ये ज़मीन थी। और ग्रेजिंग यानी जो, अ, से कुछ एनिमल्स होते हैं जो जिसे कहते हैं ना घास चरने गई है, तो जो चरने वाला काम होता है उसको कहते हैं ग्रेजिंग, ठीक है। The residents of these city states, जो ये सिटी स्टेट्स थे उसमें जो लोग रहते थे उनको सिटीजन्स कहते थे, ठीक है। रेसिडेंट्स मतलब जो लोग वहाँ पे रहते थे तो उनको सिटीजन्स कहते थे। और जो सिटीजन्स थे कहाँ पे रहते थे? कंट्री साइड में, इन विलेजेस और फार्म्स में भी कभी-कभी सिटीजन्स कुछ-कुछ रहते थे। जो बहुत ज़्यादा प्रॉस्परस सिटी स्टेट्स होते थे, यानी जो बहुत ज़्यादा अमीर और वेल्दी होते थे प्रॉस्परस सिटी स्टेट्स, वो कंट्रोल करते थे फाइन हार्बर्स को, जिसकी वजह से रेवेन्यू आता था ट्रेड से, यानी जो पैसा आता था ट्रेड से, अ, अ, रेवेन्यू का यहाँ पे मत, सीधा सा मतलब है पैसा आता था, मनी आता था ट्रेड से। और जो कल्चरल इंटरेक्शन है बाकी कल्चर्स के साथ वो भी प्रमोट होती थी। Each city state had centrally located temples to worship the particular gods protecting it. हर एक सिटी स्टेट में एक सेंट्रल, उसके जो सेंटर होता था, बीच वाला पोर्शन होता था, एरिया होता था, वहाँ पे मंदिर होते थे, टेम्पल्स होते थे टू वर्शिप पर्टिकुलर गॉड्स। कुछ पर्टिकुलर गॉड्स जो कि गॉड या फिर गॉड जो कि उस सिटी को, स्टेट को प्रोटेक्ट कर रहे होते थे, उनको वर्शिप करने के लिए होता था। विद द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, ये इम्पोर्टेंट, ठीक है, with the most important sanctuary located on the highest spot Acropolis, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब हर एक सिविलाइजेशन में वॉर्स होती हैं, राइवलरीज होती हैं, कॉन्फ्लिक्ट्स होती हैं, राइट। सीधा सा मतलब कोई राइवलरी, वॉर सब एक बात रखो, दो लोग हैं और दोनों अलग-अलग काम करना चाहते हैं, कोई भी एक दूसरे के साथ मिलकर सही काम नहीं करना चाहता है, सही हो गलत हो दैट डजेंट मैटर, पर लेट्स से सिविलाइजेशन ए को भी अच्छा काम करना है, सिविलाइजेशन बी को भी अच्छा काम करना है, लेकिन वो दोनों अलग-अलग सेपरेट काम करना चाहते हैं और पर सेपरेट काम कर नहीं सकते। दो में से कोई एक ही वहाँ पे काम कर सकता है, तो या तो ए रहे या तो बी रहे। जब दोनों में इस तरह वाला कंडीशन आ जाता है उसको हम कहते हैं कॉन्फ्लिक्ट, वॉर, व्हाटएवर, कितनी इंटेंसिटी से वो चीज़ हुई है उसको पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो ऐसी एक राइवलरी हुई थी बिटवीन एथीन्स एंड स्पार्टा, और ये बहुत ज़्यादा मोस्ट टॉक मतलब बहुत ज़्यादा फेमस राइवलरी है in the history of Greeks. Athens जो थे वो आर्ट्स में, अथीन्स जो एक जगह है ये, ठीक है, ये लोग जो थे वो आर्ट्स में अच्छे थे, स्कल्पचर और रिटोरिक में अच्छे थे। स्पार्टा की इनमें कोई भी अच्छी कला वाला नहीं थी, उसकी बस एक ही आर्ट थी ऑफ मेकिंग वॉर, यानी जंग शुरू करने में वो लोग एक्सपर्ट थे और जंग को अच्छे से लड़ने में भी। Sparta is remembered chiefly, Sparta जो जगह है इसको सिर्फ और सिर्फ मेजरली उसका जो मिलिट्री कल्चर था उसके लिए याद रखा जाता है। इस वक्त में उस रीजन के इम्पॉर्टेंट सिटी स्टेट्स में कुछ और जगह भी हैं, कॉरिंथ, ओलंपिया, थेबीस, ये सारी जगह मैंने आपको ऊपर दिखाई थी, ओलंपिया स्पेशली मैंने दिखाया था, right. For the ancient Greek seas were more efficient travel routes than roads. जो पुराने समय के ग्रीक्स थे उनके लिए जो सी समुद्र थे वो ज़्यादा एफिशिएंट ट्रैवल रूट्स थे as compare to roads. Access to the sea उनके लिए इतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट था कि मोस्टली जो Greek कम्युनिटीज़ थी they were located within sixty kilometres या यूँ कह लो forty miles of the coast. इतनी ज़्यादा ज़रूरी थी कि मोस्टली जो Greek कम्युनिटीज़ थी वो कोस्ट या अच्छा coast if you do not know let me tell you, तो आपने शायद क्लास फिफ्थ वगैरह में पढ़ा होगा ईस्टर्न वेस्टर्न कोस्ट करके, कोस्ट करके ये यूँ कह लो रिवर है या यूँ कह लो कि इट्स अ सी। वैसे तो I know इतना छोटा सी नहीं होता है, खैर <clears throat> इसको हम कुछ ऐसा बना लेते हैं, ठीक है, maybe let's say this is a sea. अब इसका जो एक बाउंड्री है, ये जो ये बाउंड्री आई है, मैंने ब्लैक से करने की कोशिश करी है, this boundary are, these boundaries are what, they are coast. मैं दो में से एक ही तरफ का अच्छे से यहाँ पे जल्दी से हाईलाइट करके आपको दिखा सकती हूँ, just a minute. Yes, now it's better. तो जो ये चीज़, ये लाइन जो मैंने ये ब्लैक से बनाई है, इट इज़ द कोस्ट। एक ईस्टर्न है जो ईस्ट साइड पे है वो ईस्ट वाली हो गई, जो वेस्टर्न है वो वेस्ट वाली साइड पे हो गई। ये ईस्टर्न कोस्ट हो गई इसकी, ये हो गई इसकी western coast. Alright, eventually जो Greek, एंशिएंट ग्रीक्स उन्होंने इनहैबिट किया about 700 communities. Can you imagine that? 700 communities उन्होंने, अ, इनहैबिट करी, clustered around the Mediterranean Sea. Mediterranean Sea के आसपास जो क्लस्टर्ड ऐसी फैली हुई थी उनको उन्होंने इनहैबिट किया। Settlements reach from the Iberian Peninsula. Iberian Peninsula जो कि आज के समय में बहुत ज़्यादा वेन के, अ, सॉरी, जो स्पे-, अ, इबेरियन पेनिनसुला आज के समय में, अ, उस वक्त का इबेरियन पेनिनसुला इस वक्त के स्पेन, अ, के व-, वजह से बहुत ज़्यादा ऑक्यूपाइड है, ठीक है। वेस्ट में इबेरियन पेनिनसुला से लेकर मेडिटेरेनियन कोस्ट तक और मिडल ईस्ट से लेकर, अ, नॉर्दर्न कोस्ट ऑफ अफ्रीका के साउथ वर्ड्स तक एक्सटेंड करती थी। ये एक थ्योरेटिकल क्वेश्चन है और कभी-कभी एग्जाम्स में आ जाता है। एक ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये पॉइंट वाला। अनदर इज कि, अ, जो ये दोनों पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे मैंने इतना बड़ा सा स्टार लगाया। एंशिएंट Greek जो थे उनके लिए सी ज़्यादा एफिशिएंट ट्रैवल रूट्स थी देन रोड्स, ठीक है। चलो अब बात की जाए डेमोक्रेसी इन एंशिएंट ग्रीस। जो एंशिएंट ग्रीस थे उनकी डेमोक्रेसी कैसी थी। Sparta had become the most powerful city state. Sparta जो है बहुत ज़्यादा पावरफुल हो गया था ड्यू टू, क्यों? अ, क्योंकि वो मिलिट्री में बहुत ज़्यादा अच्छे थे। कि ये बहुत ज़्यादा मोस्ट पावरफुल सिटी स्टेट हो गया था। It had the fearsome army, बहुत अच्छी आर्मी उनके पास थी। A pair of kings shared power in Sparta with the council of elders. Democracy कैसी थी? पेयर ऑफ किंग्स, मतलब एक राजा नहीं थे, दो राजा होते थे जो कि पावर शेयर करते थे स्पार्टा में, किसके साथ? With the council of elders. दो किंग्स थे, अ, ठीक है, अ पेयर था, अ पेयर ऑफ किंग्स होते थे, यानी दो किंग्स होते थे एक्चुअल में, जिनकी जो पावर्स थी वो डिवाइडेड थी, शेयर्ड पावर्स थी। स्पार्टा में ऐसा होता था। और साथ साथ में वो किसको कंसल्ट करते थे? With the council of elders, बड़ों के एक काउंसिल से भी वो कंसल्ट किया करते थे। ऑन द अदर हैंड जो लार्ज सिटी स्टेट था अथीन्स का, उसने एक early form of democracy establish करा था। मतलब शुरुआत जब से वो स्टैब्लिश हुआ और जब से अच्छे से उन्होंने समझना वगैरह चीज़ें शुरू करी, तब एक अर्ली फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी बना लिया गया था। जैसे जो आज के समय में होता है डेमोक्रेसी, उसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी? Greece. Greece is the birth place of democracy. आज के समय में हम कहते हैं India is the largest democracy, but उसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी? ग्रीस से शुरुआत हुई थी, ठीक है।
Athens में सारे के सारे जो male citizens but not women, slaves और फॉरेनर्स, ठीक है, सिर्फ हम मेल सिटीजन्स की बात कर रहे हैं, औरतों की बात नहीं हो रही, स्लेव्स की बात नहीं हो रही, फॉरेनर्स की भी बात नहीं हो रही। सारे के सारे जो सिर्फ मेल सिटीजन्स होते थे उनका बात चलती थी in how the city was to be run. अगर उन्होंने कहा सिटी को ऐसे चलाना चाहिए तो अगर उनका ओपिनियन सही है तो उसके उनका बात मान के उस तरह से सिटी को चलाया जाता था। Quite often the citizens would be called to assemble in a large place and debate the proposals in front of the, uh, council. अक्सर ऐसा होता था, मोस्टली ऐसा होता था कि जो सिटीजन्स थे उनको एक बड़ी सी प्लेस में बुलाया जाता था असेंबल होने के लिए एक साथ। अ, जैसे असेंबली में आप खड़े होते हो, क्यों? क्योंकि सेम चीज़ बहुत, अ, कई सारे लोगों के साथ शेयर करनी होती है, right. That was the same purpose in this case, ठीक है। एक लार्ज प्लेस में लोगों को जो सिटीजन्स होते थे वो सिटी स्टेट्स में जो, अ, रेसिडेंट्स होते थे उनको वहाँ पे बुलाया जाता था, असेंबल किया जाता था और, अ, असेंबल होकर वो क्या करते थे, वो उनका जो भी प्रपोजल होता था उसके बारे में डिबेट करते थे। डिबेट, अ, यानी मतलब बहस करते थे कि अच्छा कोई कह रहा है कि इसको रखना चाहिए, कोई कह रहा है इसको नहीं रखना चाहिए इस प्रपोजल को। ऑल राइट, तो इस तरह से वो डिबेट किया करते थे in front of the council. इसका मतलब एक काउंसिल, एक बड़ा, अ, ग-, अ, जैसे आज के समय में गवर्नमेंट होती है वैसे एक गवर्नमेंट वहाँ पे होती थी, एग्जिस्ट करती थी। They would approve और reject the proposals by majority vote. अगर जैसे लोगों ने कह, दो लोग हैं उन्होंने डिबेट किया, अब फिर जो वोटिंग होती थी, जिस भी चीज़ को ज़्यादा वोट आ गया वो चीज़ ले ली जाएगी। अगर कहा गया कि ए की बात सही है तो हम उसकी बात मान ले जाएगी, और अगर वोट ज़्यादा आया कि बी की बात सही है तो हम उसका मान लेते थे। ऐसा होता था। इसके वजह इस, अ, जो सिस्टम है बाय मेजॉरिटी वोट वाला जो सिस्टम है, ये आज के समय में भी it works in the running of the parliament. Pericles, who was a famous statesman and general in Athens, is often called the father of Athenian democracy. Pericles कौन थे? एक फेमस स्टेट्समैन थे और जनरल थे अथीन्स में। इनको क्या कहा जाता है? Father of Athenian democracy. Most famous period of ancient Greek civilization is called, और Greek सिविलाइजेशन का एक बहुत ज़्यादा फेमस जो पीरियड है उसको क्या कहा जाता है? क्लासिकल एज और the golden age of Greece, which lasted from, ये कब से कब तक लास्ट किया? It lasted from about 480 to 323 BCE. During this period, ये सॉरी यहाँ पे, अ, फुल स्टॉप लगा हुआ है, ये टाइपिंग एरर हो गया, ये होगा कॉमा, राइट। Greek सिविलाइजेशन जो थी इसके दौरान पे ड्यूरिंग जो ये पीरियड था गोल्डन एज ऑफ ग्रीस या फिर क्लासिकल एज जिसको कहते हैं, इस पीरियड के दौरान ड्यूरिंग दिस पीरियड जो Greek सिविलाइजेशन थी वो इस जेनिथ तक पहुँच गई थी और उसकी कुछ बहुत ज़्यादा अमेजिंग अमेजिंग कल्चरल अकॉम्प्लिशमेंट्स वो कर चुकी थी।
Reached its zenith, ये कीवर्ड है, आपको ऐसी पढ़ना पड़ेगा। Reached its zenith and had some amazing cultural accomplishments. Greek community share their traditions. जो Greek कम्युनिटीज थी वो अपने कुछ कुछ ट्रेडिशन शेयर करती थी। अब उन ट्रेडिशंस के बारे में आपको पढ़ना है। ट्रेडिशन कौन कौन से? Language, religion, national festivals including the ancient Olympic Games which originated in ancient Greece. ये सारी चीज़ें वो शेयर करती थी। अब अच्छा, अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात ये है, ओलंपिक गेम्स शुरू कहाँ से हुए थे? They originated in ancient Greece. जो पुराने समय का ग्रीस था वहाँ से ये ओरिजिनेट हुए ओलंपिक गेम्स, जो अभी तक एग्जिस्ट करते हैं। ये गॉड्स ऑफ ओलंपस है, इस टाइप की एक पिक्चर आप लोगों के बुक में है, इसलिए मैंने यहाँ पे लगा दिया। Now one question to think, how is democracy today different from the early Greek democracy? अच्छा, ये तो एक, अ, मैंने ऐसी क्वेश्चन दे दिया है, अगर आपको क्वेश्चन आंसर की वीडियो चाहिए देन, अ, आप मुझे, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक ईमेल आईडी मिलेगी, वहाँ पे आप अपनी बुक से इसका लिंक, सॉरी इसकी जो फोटोज़ है वो एक्सरसाइज की अपनी बुक की आप मुझे भेज सकते हो। I will definitely, uh, make a video on that also. मैं आपसे फोटो इसलिए मांग रही हूँ because I am not having the book, ठीक है। So if you want me to teach it, you can, uh, definitely email it to me and I will make sure that it is taught to you. ये जो क्वेश्चन है, अगर ऐसी कोई वीडियो मैं बनाती हूँ, uh, या फिर ये, आ, ऐसा काम करते हैं कि जो ये क्वेश्चन है, how is democracy today different from the early Greek democracy, आज के समय की जो डेमोक्रेसी है जो एग्जिस्ट करती है इंडिया में, वो कैसे अलग है उसमें, और जो अर्ली शुरुआत की, शुरुआत समय की जो Greek की डेमोक्रेसी थी उससे कैसे डिफरेंट है, क्या क्या उनके बीच में डिफरेंसेस है, वो आप मुझे चाहें तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और अगर आपका आंसर करेक्ट होगा I will definitely be telling you, और अगर आ-, आपका आंसर गलत हुआ तो वो भी मैं आपको बता दूंगी। It will be a great help for you. Philosophy की चलो अब बात करते हैं एंशिएंट ग्रीस, एंशिएंट ग्रीस में फेमस फिलोसोफर्स, अ, उस समय के जो फेमस फेमस फिलोसोफर्स कौन थे? सोक्रेट्स एक, अ, बहुत फेमस थे। प्लेटो और अरिस्टोटल जो थे वो रेडिकल आइडियाज़ में डेब्यू करते थे, डेब्यूटेड करते थे। ये यहाँ पे इमेज लगाई है मैंने सोक्रेट्स की, आपकी बुक में भी है, ठीक है, आपको पता होना चाहिए, मतलब आप आइडेंटिफाई कर पाओ अगर मैं आपको एक फ़ोटो दे दूँ, ठीक है। सोक्रेट्स अपना टाइम कैसे बिताते थे? जो नए नए बच्चे होते थे, बड़े हो रहे होते थे, और जो यंग मैन जो एडल्ट बन रहे होते थे, उनसे बात करने में और पॉलिटिशियंस, पोम्स, आर्टिसैंस से टाइम बिताते थे about their notions of right and wrong. क्यों बताते थे? तो ये जानने के लिए कि उनके अनुसार क्या चीज़ उनके लिए सही है, क्या चीज़ गलत है। मतलब सबकी आपको पता होगा राइट और रॉन्ग की डेफिनेशन अलग होती है। कोई चीज़ मुझे सही लग रही तो हो सकता है आपको वो गलत लगे, आपको जो सही लग रही है वो मुझे गलत लगे। तो हर एक का अलग अलग नोशन होता है और उस नोशन पर अच्छे से पढ़ने के लिए, समझने के लिए वो ये सब करते थे, ठीक है। बात क्या करते थे? Socrates did not write any books, we got to know about him from his people. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है। नॉर्मली जो लोग होते थे जिनके बारे में हम आज तक पढ़ते हैं, उन्होंने कोई बुक रखी, लिखी हुई होती थी या कुछ उन्होंने ऐसा you know बोला होता था जिसको और, और लोगों ने लिखा था, जैसे जीसस क्राइस्ट की पैरेबल्स होती हैं। बट ऐसा केस नहीं था सोक्रेट्स के साथ। उनके साथ क्या था, उन्होंने एक भी बुक नहीं लिखी, लेकिन हम उनके बारे में जानते हैं how about him from his pupil. उनके बारे में हम जानते हैं उनके प्यूपल जो उनके यूँ कह लो स्टूडेंट्स हुआ करते थे, उनसे हम जानते हैं, ठीक है। Plato who wrote down most of his teachings, Plato जो थे, uh, मैंने आपको बताया वो भी एक फिलोसोफर थे। He was one of his students, उन्होंने उसकी उनकी जो मोस्ट ऑफ हिज टीचिंग्स हैं उनको लिखा था सोक्रेट्स की, और वो कहाँ पे पाई जाती हैं सोक्रेट्स की टीचिंग्स? प्लेटो की एक बुक में पाई जाती है। और प्लेटो की इस बुक का क्या नाम है? रिपब्लिक। Three hundred ninety nine B C में एक फेमस Greek स्कॉलर को, सोक्रेट्स जो थे एक फेमस Greek स्कॉलर थे, उनको इंडिक्ट किया गया था on the grounds of misleading the youth and neglecting the gods. He was found guilty because he dared to question things which were irrational. For this he was sentenced to death. तीन सौ निन्यानवे बीसी में क्या हुआ, जो सोक्रेट्स थे एक फेमस Greek स्कॉलर, उनके ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया गया कि वो यूथ को मिसलीड कर रहे हैं और गॉड्स जो हैं भगवान उनको निगलेक्ट कर रहे हैं। ऐसा पाया गया कि वो गिल्टी थे, मतलब जो उनके ऊपर ये चार्ज जो अब यूँ कह लो जो नॉर्मली कहते हैं क्राइम के ऊपर गिल्टी पाया गया। खैर आप यहाँ पे ये कह सकते हो कि जो उनके ऊपर चार्ज लगाया गया था उनको आ, ऐसा कहा गया कि वो चार्ज चार्ज सही है, एक्चुअल में था इस आ, ऐसा इसलिए क्योंकि उन्होंने ऐसे ऐसे सवाल पूछे जो कि इरेशनल थे, जिनकी कोई मतलब ही नहीं था, ठीक है। और इस वजह से ही वो सेंटेंस टू डेथ, उनको इसको कहते हैं ना सजाए मौत, फांसी की सज़ा सुना दी गई थी, ठीक है। साइंसेस की फील्ड में बात करी जाए तो आर्किमिडीज एक बहुत ही फेमस मैथमेटिशियन और एस्ट्रोनॉमर थे जिनकी फ़ोटो यहाँ पे लगी हुई है। पाइथागोरस और यूक्लिड जो लोग, जो ये दो लोग थे, they were experts in geometry. आप जैसे अभी आओगे, आप सेवेंथ में हो, जब सेवेंथ में होगे, एट्थ में होगे, तो you will study about a thing called as Pythagoras theorem, ये मैथ्स में आप पढ़ोगे। फिर जब आप नाइन टेंथ में आते हो so you study about Euclid. ये सारे जो मैंने आपको कंसेप्ट बताया, they were named after the scientist, ठीक है। और ये एक्सपर्ट्स थे ज्योमेट्री में, इसलिए उनका जो काम था वो आज के समय में भी यूज़ किया जाता है in terms of geometry. Hippocrates जो थे इनको क्या कहा जाता है? फादर ऑफ मेडिसिन। ये आपको बताना चाहिए फादर ऑफ मेडिसिन किसको कहते हैं, it's a very important thing. इन्होंने डिजीजेस के बारे में पढ़ा, रेमेडीज सजेस्ट करी और सेवरल मेडिकल बुक्स जिनको आज के समय में कॉर्पस कहा जाता है उन्होंने ये भी लिखा, ठीक है। स्पोर्ट्स की फील्ड में बात करा जाए तो फर्स्ट ओलंपिक गेम्स किसने शुरू किए थे? By the Greeks. They were started by the Greeks in 776 BCE. पहले ओलंपिक गेम्स कब हुए थे?
776 BCE में। और किसने शुरू किया था? ग्रीक्स ने। जो गेम्स थे वो प्ले किया जाता था in honour of god Zeus in the city of Olympia. Olympia जो शहर है वहाँ पे जो गॉड जियस थे उनके ऑनर में उनको सम्मानित, उनको सम्मान देने के लिए खेले जाते थे। They were part of festival celebration. जो उनके यहाँ फेस्टिवल होता था उसका जो सेलिब्रेशन होता था, त्योहारों जब मनाया जाता था उसकी सेलिब्रेशन का पार्ट होते थे ये ओलंपिक गेम्स। और जो ये ओलंपिक गेम्स थे ये हर चार साल बाद हेल्ड किए जाते थे। रिलीजन की बात करी जाए एंशिएंट ग्रीस में तो जो ग्रीक्स थे they believed in the family of gods that lived on Mount Olympus. उनका मानना था कि भगवानों की एक फैमिली रहती है, एक फैमिली है जिसमें भगवान होते हैं सारे के सारे, और वो जो फैमिली है वो कहाँ पे रहती थी? माउंट ओलंपस पर। सिटी स्टेट्स जो थे वो अपने अपने गॉड्स को वर्शिप करते थे। दस दे वर्शिप जियस। जो लोग थे वो जियस को वर्शिप करते थे, जिनको माना जाता था किंग ऑफ गॉड्स, सारे के सारे जो भगवान हैं उनके राजा, ठीक है। हेरा को कौन कहा, हेरा को वर्शिप किया जाता था as the goddess of home, घर की लक्ष्मी, या यूँ कह लो घर की जो देवी थी वो किसको कहा जाता था? हेरा को। अथीना को क्या कहा जाता था? Goddess of wisdom. अच्छा, दो चीज़ हैं, अथीन्स, अथीना, इससे कंफ्यूज नहीं होना। यहाँ पे लिखा है Athena, she was the goddess of wisdom, यानी बुद्धिमत्ता, जो इंटेलिजेंस है, जिसको कहते हैं ना कितना दिमाग है, कितनी अकल है, उसको विजडम कहा जाता है। A person who is intelligent has wisdom, ठीक है। तो जो अथीना है वो गॉडेस थी, और वहीं पे एक टर्म होता है अथीन्स, ये एक प्लेस है जिसके बारे में मैंने आपको बताया भी था ऊपर। अपोलो को वर्शिप किया जाता था as the god of music. आज के समय में अपोलो हॉस्पिटल्स एग्जिस्ट करते हैं, don't get confuse, आप स्पेलिंग याद कर सकते हो, ठीक है। गॉड ऑफ म्यूजिक कहा जाता था इनको। और एफ्रोडाइट करके एक होती थी the goddess of love. Ares goddess of war, sorry god of war, ये जो वॉर जंग होती है उसके भगवान थे अरीस। इनको ऐसा माना जाता था, we do not know कि ये सच था या नहीं, पर जो एक जो ग्रीक माइथोलॉजी है उसके अकॉर्डिंग ये हंड्रेड परसेंट ट्रू है। हर्मीज जो थे, he was he was worshipped as the messenger of the gods. ये कौन थे? ये मैसेंजर थे सारे भगवानों के, connecting the bridges. At the same time in the East, the Zhou dynasty 1046 to 256 BCE was ruling in China and had introduced a feudal setup. जिस वक्त पे सब चल रहा था उसी वक्त पर ईस्ट में जू डायनेस्टी, जू डायनेस्टी वो कहाँ पे रूल कर रही थी? चाइना में। मैंने चाइनीज सिविलाइजेशन भी पढ़ाई है, अगर आपको इस वीडियो का लिंक चाहिए तो आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है।
Okay, so जो जू डायनेस्टी थी वो रूल कर रही थी चाइना में और उसने एक फ्यूडल सेटअप इंट्रोड्यूस किया था। ब्यूटीफुल ब्रॉन्ज आर्टिकल्स इस वक्त पे प्रोड्यूस किए गए थे, ठीक है, do not forget it. Other achievements of the Zhou dynasty, Zhou dynasty के और कौन कौन से अचीवमेंट्स थे? Invention of compass, kite, bronze casting methods, glass making, fertilizers, pesticides, ये सारे के सारे जू डायनेस्टी जो थी, I am not saying Z O O zoo, ठीक है, स्पेलिंग का ध्यान रखना, जेड एच ओ यू। तो जो जू डायनेस्टी थी उनके सारे अचीवमेंट्स थे और ब्यूटीफुल ब्रॉन्ज आर्टिकल्स भी इन्हीं के अचीवमेंट्स थे, क्योंकि जो ब्रॉन्ज कास्टिंग मेथड्स थे वो किसने बताए थे? जू डायनेस्टी ने बताए थे और डेवलप किए थे। Chinese also developed the technology for hydraulic engineering, drainage, waterways, canals and dams. जो चाइनीज थे उन्होंने टेक्नोलॉजी डेवलप की किसके लिए? फॉर हाइड्रोलिक, आज के समय में हाइड्रोलिक लिफ्ट्स होती हैं, ठीक है, उससे आप रिलेट कर सकते हो। Hydraulic engineering, drainage, waterways, canals और डैम्स की जो टेक्नोलॉजी है वो भी इन्हीं लोगों ने की थी, चाइनीज ने, दैट इज जू डायनेस्टी ने। Art and architecture, Grecian art, ये स्पेलिंग याद रखना, Grecian art reached a state of perfection, वो परफेक्शन का स्टेट, स्टेट पे पहुँच गए थे। Their pots were finely carved and decorated with beautiful painting. उनके जो पॉट्स थे वो बहुत अच्छे से फाइनली कार्व्ड थे और डेकोरेटेड थे किससे? ब्यूटीफुल पेंटिंग से। The Athenians appreciated beauty and जो अथीन्स के, अथीनियंस यानी अथीन के जो लोग थे, दे अप्रिशिएटेड ब्यूटी और इस वजह से उन्होंने बहुत सुंदर सुंदर घर और पब्लिक स्ट्रक्चर्स बनाए थे। द पार्थेनॉन, पार्थेनॉन क्या है? It was a temple build on the Acropolis. Acropolis के बारे में मैंने ऊपर बताया, आप मुझे अब कमेंट्स में बताओगे, ठीक है। एक्रोपोलिस पे एक टेंपल बनाया था पार्थेनॉन के नाम से, in on the in honour of goddess Athena. Goddess Athena कौन थी ये मैंने आपको अभी अभी बताया था। Goddess Athena was the goddess of wisdom. तो उनके ऑनर में उनको सम्मान करने के लिए, उनको इज्जत रेस्पेक्ट देने के लिए ये बनाया गया था। It is one of the most beautiful buildings in the world. पूरी दुनिया में जो खूबसूरत बिल्डिंग्स हैं, ब्यूटीफुल बिल्डिंग्स हैं, उनमें से एक बिल्डिंग आती है पार्थेनॉन की, ठीक है। Literature, the Greeks were famous for producing the best literary works. Greeks famous हैं बहुत अच्छे wonderful best literary works produce करने के लिए। Some of their greatest legends, myths and plays were created around gods and goddesses. उनके जो बहुत famous best legends, myths और प्लेस होते थे, they were created around gods and goddesses. A number of epics were also compose during this time. इस समय पे बहुत सारी न्यूमरस, जिसको कहते हैं कंपोज किए गए थे, क्या एपिक्स भी इस वक्त कंपोज की गई थी। Homer the greatest Greek poet is still known for his two famous epics Iliad and Odyssey.
Iliad and Odyssey ये दो फेमस एपिक्स हैं जो आज के समय भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं। ये किसने लिखी थी? It was written by Homer, जो कि एक Greek पोएट थे, ठीक है। होमर, स्पेलिंग मत भूलना, H O M E R, home लिख के बस आर ऐड करना है। ये उनकी फोटो है, आपकी बुक में है, so I have shown it to you here also. Greeks also wrote detailed accounts of wars with the Persians. Greeks ने और क्या क्या लिखा? डिटेल्ड अकाउंट्स इन्होंने लिखा है ऑफ वॉर्स विद पर्शियंस। जो पर्शियन लोग थे उनके साथ जो वॉर्स हुए हैं उनके बारे में भी अच्छे से डिटेल में लिखा गया है। Greek हिस्टोरियन जो हेरोडोटस हैं उनको फादर ऑफ history कहा जाता है। अच्छा, आप यहाँ पे एक चीज़ देखोगे, डेमोक्रेसी भी यहाँ से शुरू हुई, history जो है उसका जो फाउंडेशन है वो भी यहीं से डेवलप हुआ, क्योंकि हेरोडोटस को फादर ऑफ history कहा जाता है। So definitely history is also linked, the foundation of history is also linked to Greeks, और साथ ही साथ जो फादर ऑफ मेडिसिन है वो भी यहीं से थे। So a lot of things जो कि दुनिया में पहली बारी हुई, या जो बहुत सारे जो फादर ऑफ पर्टिकुलर फील्ड बने हैं वो Greek से बने हैं, ठीक है। डिक्लाइन चलो बात करते हैं। जो क्लासिकल Greek पीरियड था वो खत्म होने को आया था। कब खत्म हुआ? After the death of Pericles. Pericles कौन थे? मैंने आपको ऊपर बताया था, so I am not repeating it again. Athens and Sparta were involved in a war for 25 years. Can you believe it? Athens और स्पार्टा जो है वो 25 साल तक, 25 इयर्स स्ट्रेट वो वॉर जंग ही लड़ रहे थे, और सिर्फ इसलिए कहता कि स्पार्टा को और कुछ नहीं आता था सिवाय जंग लड़ने के। King Philip of Macedonia took advantage of this and conquered the whole of Greece. Macedonia के जो किंग हैं, किंग फिलिप, उन्होंने एडवांटेज, फायदा उठाया इस बात का और उन्होंने पूरा का पूरा ग्रीस कॉन्कर कर लिया। अब जब आप एट्थ में आओगे, आप ब्रिटिश के बारे में पढ़ोगे तो एक बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न कि ब्रिटिश जो थे वो क्यों आ, इंडिया को कॉलोनाइज यानी इंडिया पर रूल करने में क्यों सक्सेसफुल हो गए थे, the reason behind that was कि जब वो आए इंडिया में ट्रेडिंग करने के लिए, तो स्टार्टिंग उनकी एज ट्रेडर्स हुई थी, ठीक है। तो जब वो ट्रेडिंग करने आए तो आ, कैसे शुरुआत हुई, उन्होंने देखा कि यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल कंडीशन वीक है, इंडियन रूलर्स केपेबल नहीं है कि वो इतना ज़्यादा बड़ा एरिया कर पाए। और ऐसा इसलिए आप अभी पढ़ोगे जब सेवेंथ में तो जो मुग़ल पीरियड है, मुग़ल पीरियड जब ख़त्म होता है सो, एक पूरा केओस और एनार्की जो थी इंडिया में, ऐसा सीन चल रहा होता है और बहुत सारे इन्वेडर्स उस वक्त फ़ायदा उठाने के लिए आके इन्वेड कर जाते थे इंडिया को। उन्हीं में से कुछ इन्वेडर्स तो नहीं थे but British came as traders, वो यहाँ पे ट्रेडिंग करते थे। फिर जब बहुत ज़्यादा वीक कंडीशन देखी तो वो एनकरेज हो गए, उनको लगा कि हमें कॉन्कर कर लेना चाहिए इंडिया को, and they did it. The Peloponnesian war weakened the nation. अब वापस बैक टू द chapter, एक वॉर था जिसका नाम है पेलोपोनेशियन वॉर, कब से कब तक हुआ ये आपको याद रखना है, ठीक है। इसने नेशन को बहुत ज़्यादा वीक कर दिया। अलेक्जेंडर ये बहुत ज़्यादा फेमस इंसान है, ठीक है, आप पढ़ोगे सिक्स्थ में सेवेंथ में इनके बारे में।
ये जो अलेक्जेंडर थे ये किंग फिलिप के बेटे थे। किंग फिलिप कौन थे? जिन्होंने ग्रीस को कॉन्कर किया था, ठीक है। जो अलेक्जेंडर थे वो अरिस्टोटल के स्टूडेंट बने, ठीक है, सॉरी ये अरिस्टोटल के भी स्टूडेंट थे और ये किंग ऑफ मैसिडोनिया बने after king Philip death. King Philip ने मैसिडोनिया के ये थे और उसके बाद उन्होंने कॉन्कर किया ग्रीस को। इस दौरान मैसिडोनिया को किसने रूल किया? It was ruled by Alexander. मतलब अलेक्जेंडर मैसिडोनिया के किंग बने आफ्टर किंग फिलिप। अलेक्जेंडर बहुत ज़्यादा एम्बिशियस थे, यानी बहुत ज़्यादा गोल ओरिएंटेड थे, उनके पास अपने गोल्स थे, उनको ये क्या क्या अकम्प्लिश करना है लाइफ में। उन्होंने कॉन्कर किया areas of coast of Greece. उन्होंने ग्रीस का जो कोस्ट एरियाज थे, कोस्टल एरियाज थे, उनको कॉन्कर किया। He came as far as north west India to fulfil his ambition of conquering the world. वो इंडिया में भी उनका सपना था कि वो पूरी दुनिया को कॉन्कर कर ले, पूरी दुनिया पर uh, राज करें वो। He came as far as north west India, north west India के तक वो आए और अपने इस एम्बिशन को पूरा करने के लिए he led the most astonishing military campaign in ancient history. उन्होंने बहुत ज़्यादा एस्टॉनिशिंग मतलब हैरान कर देने वाला मिलिट्री कैंपेन लीड किया in ancient history. Ancient history में बहुत ज़्यादा ये चौंकाने वाला था। और वो मिलिट्री कैंपेन क्या था? बाय कॉन्करिंग, उन्होंने कैसे एस्टॉनिश किया? क्योंकि उन्होंने कॉन्कर किया all land from present day Turkey to Egypt and Afghanistan. Turkey से लेकर इजिप्ट, इजिप्ट तक और अफगानिस्तान के सारे के सारे आज समय के जो लैंड्स हैं, जो ज़मीन है, उन्होंने कॉन्कर कर लिया पूरी की पूरी जगह। While still in his twenties, और वो अभी सिर्फ, अ, मतलब वो थर्टीज़ में नहीं आते, मतलब his age was between twenty to twenty nine, इतनी सी उम्र में थे, थे वो, और उन्होंने इतना ज़्यादा कॉन्कर कर लिया था और वो ऑलमोस्ट पूरी दुनिया को कॉन्कर करने वाले थे अगर वो इंडिया और कुछ और जगहों को भी कॉन्कर कर लेते। His greatness consisted of his ability to motivate his men to follow him into hostile unknown regions. उनकी सबसे ज़्यादा बड़ी स्ट्रेंथ क्या थी? वो ये थी, ग्रेटनेस यानी उनकी स्ट्रेंथ ये थी कि वो अपने जो मेन थे, जो उनके आर्मी के लोग थे, उनको मोटिवेट करने की ताकत रखते थे कि वो जो उनके आर्मी है वो उनके साथ फॉलो करते, उनके पीछे पीछे कहाँ तक जाए। हॉस्टाइल अननोन रीजन्स, ऐसे रीजन्स में दूर दूर तक कोई नहीं है, कोई जानने वाला नहीं है, और वो भी पहले वहाँ कभी नहीं गए, ठीक है। अननोन रीजन्स थे पूरे के पूरे, और वहाँ पर उनके लोगों के साथ जाया करते थे। Why? Because of his ability to motivate them. His fears made him think he was superman, superhuman, and he demanded that the Greeks worship him as God. जो अलेक्जेंडर के फियर्स थे उन्होंने उनको ये आ, सोचने पर मजबूर किया कि वो सुपर ह्यूमन है, और उनका ये डिमांड था कि जो ग्रीक्स हैं उनको भगवान की तरह वर्शिप करें, उनकी पूजा करी जाए। By including non Macedonians in his administration and founding Greek colonies wherever he went, he brought the Greek and Middle Eastern worlds into closer contact than ever before in trade, sharing scientific knowledge and cultural traditions.
अब जो अलेक्जेंडर थे वो जैसे जैसे जहाँ जहाँ गए उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो नॉन मैसिडोनियंस को अपने एडमिनिस्ट्रेशन में इंक्लूड करा और जो Greek कॉलोनीज थे वो वो बनाते चले गए जहाँ जहाँ वो गए। और इससे क्या हुआ, Greek और मिडल ईस्टर्न के जो दुनिया थी, मिडल ईस्ट और जो Greek के जो जगह थी वो बहुत ज़्यादा आपस में क्लोज कॉन्टैक्ट उनका बन गया। Trade even before ever before in trade, trade में उनका आज से पहले इतना कभी भी क्लोजर कॉन्टैक्ट नहीं था जितना अलेक्जेंडर की वजह से हो गया था, ठीक है। वो साइंटिफिक नॉलेज शेयर करते थे और साथ साथ जो कल्चरल ट्रेडिशंस थे। When he died due to some strange disease in 323 BCE, he had no successor who could carry on his glorious legacy. जब अलेक्जेंडर की डेथ हुई, जब वो मर गए, कब कब मरे वो? इन 323 BCE किसी स्ट्रेंज बीमारी की वजह से वो मर गए। इन 323 BCE उनका उस वक्त पे कोई सक्सेसर नहीं था, कोई उनका बेटा नहीं था जिस उनकी ग्लोरियस लेगेसी को आगे बढ़ा पाए, कोई उनका बच्चा नहीं था, ठीक है। As a result of this his generals tore apart his vast empire. अब जब कोई नहीं है तो वापस से वही जो केओस वाली चीज़ मैंने आपको बताई ना, इंडिया में प्रिवेल करी when Britishers were here as traders, same चीज़ वहाँ पे हुई। जो जनरल्स थे उन्होंने वो जो वास्ट एम्पायर था वो कहने लगे ये मेरा इंडिपेंडेंट जगह है, ये मेरा है। हर जनरल को लगने लगा कि अब वो उसको रूल करेगा और एक एक करके एक के ऊपर एक के ऊपर वो सुप्रीमेसी हासिल करने की उन्होंने जब कोशिश करी तो फाइनल रिजल्ट कुछ नहीं आया और जो उनका अच्छा खासा बना बनाया पूरा इतना सारा जो एम्पायर था वो भी ख़राब हो गया, टूट गया। End of Greek civilization. City states of ancient Greeks fell to Roman conquerors in 146 BCE. जो एंशिएंट ग्रीस के सिटी स्टेट्स थे वो रोमन कॉन्करर्स जो लोग आके वहाँ पे कॉन्कर कर लिए ग्रीस को, वहाँ के लोगों को चला गया in 146 BCE. Long after ancient Greece lost its political and military power, its cultural accomplishments deeply influenced thinking, uh, thinkers, writers and art, especially those in ancient Rome. हालांकि ऐसा हुआ कि एंशिएंट ग्रीस की पॉलिटिकल मिलिट्री पावर चली गई, लेकिन इसके बावजूद जो कल्चरल अकॉम्प्लिशमेंट्स थे ग्रीस के, उन्होंने बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस किया थिंकर्स को, राइटर्स को, आर्टिस्ट को, खास करके उन लोगों को जो कि एंशिएंट रोम में थे, रहते थे। एंशिएंट रोम एक ऐसी सिविलाइजेशन थी जो ग्रू हुई एक स्मॉल एग्रीकल्चरल कम्युनिटी, मतलब वो खेती बाड़ी करने वाले जो लोग थे उनकी कम्युनिटी एक थी, उस कम्युनिटी से बड़ी होकर वो इतनी बड़ी हो गई कि इट वाज वो मिडल सी को स्ट्रैडल करने लगी, ठीक है। इटालियन पेनिनसुला पे वो इस्टेब्लिश की गई थी और वो मेडिटेरेनियन सी तक एक्सटेंड करती थी। कब की बात है ये? नाइन्थ सेंचुरी बीसीई में। ये पता होना चाहिए आपको, एग्रीकल्चरल कम्युनिटी से वो शुरू हुई थी, इटालियन पेनिनसुला पे वो फाउंड की गई थी। सो, ये रोमन एम्पायर है। आपकी बुक में same to same I guess दिया हुआ है, ये जो इमेज है मैप की, तो ये आपको अच्छे से ध्यान रखना चाहिए। वैसे ये कोड कभी भी एग्जाम में आज तक पूछा नहीं गया, ठीक है। Roman civilization changed from a monarchy to a republic based on a combination of uh, oligarchy and democracy to an autocratic empire. देखो, एक चीज़ होती है मोनार्की, एक होती है रिपब्लिकन डेमोक्रेसी। अब जो Roman Civilization थी वो आ, पहले क्या हुआ करती थी, मोनार्की से वो एक रिपब्लिक में चेंज हुई based on a combination. Monarchy से वो रिपब्लिक तो बनी है क्योंकि Greek में सब कुछ डेमोक्रेसी पे बेस्ड था, रिपब्लिक डेमोक्रेसी सेम है, ठीक है। तो जब चेंज हुई वो तो उसमें एक कॉम्बिनेशन बन गया और ओलिगार्ची एंड डेमोक्रेसी। सिंपल आप ये समझो, मोनार्की और डेमोक्रेसी का एक मिक्सचर, एक कॉम्बिनेशन बन गया और एक ऑटोक्रेटिक एम्पायर बन गया। इसके एम्पायर को एक स्पेशल नाम दिया जाता है ऑटोक्रेटिक एम्पायर, बिकॉज ये इसका it was a combination, it was based on a combination of both democracy and monarchy. It came to dominate Western Europe and the area surrounding the Mediterranean Sea. इतनी बड़ी हो बड़ी हो गई थी ये सिविलाइजेशन कि वेस्टर्न यूरोप को डोमिनेट करने लगी थी और साथ साथ जो उसके मेडिटेरेनियन सी के आसपास का एरिया था उसको भी। Roman Republic was a very successful government. जो रोमन रिपब्लिक थी, यानी जो रोम रोम के जो लोग थे, रोमन डेमोक्रेसी जो थी वो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल गवर्नमेंट थी। वो पाँच सौ दस बीसी से लेकर ट्वेंटी थ्री बीसी तक चली, लगभग पाँच सौ सालों तक। Julius Caesar was a great military man and a far sighted statesman. Julius Caesar एक बहुत बड़े अच्छे खासे मिलिट्री के आदमी थे और साथ ही साथ वो एक बहुत फार साइटेड स्टेट्समैन थे, ऐसे स्टेटमेंट जो बहुत ज़्यादा फ्यूचर को मतलब सोच कर अपना काम करते थे, ठीक है। Having won enormous territory for Rome, he came back a hero and became the emperor in 45 BCE. रोम के लिए उन्होंने एक enormous territory जीती और जब जीत के वो आए तो एक हीरो बनकर आए थे और उन्होंने वो एम्परर बन गए रोम के कब, in 45 BCE. Senators who did not like the dictatorial power that he assumed assassinated Caesar. अच्छा, ये एक बात बड़ी सोचने वाली और हैरान कर देने वाली है जो आपको ध्यान रखना चाहिए। जो लोग सीजर सीजर की डेथ कैसे हुई थी, जूलियस सीजर वाज असैसिनेटेड, उनका uh, मार दिया गया था, मतलब उनका कत्ल किया गया था, ठीक है। So he was assassinated by whom, उनके खुद के जो सेनेटर्स थे, मतलब सेनेटर्स का यूँ समझ लो जो मिलिट्री के उनके लोग थे, उन्होंने खुद ही उनको जूलियस सीजर को मार दिया था। कब, 44 बीसी में, इसलिए क्योंकि उनको डिक्टोरियल पावर्स अच्छी नहीं लगती थी, जो कि जूलियस सीजर डिक्टो क्योंकि जूलियस सीजर डिक्टोरियल पावर्स का यूज़ करते थे जो सेनेटर्स को पसंद नहीं था, और सिर्फ इस कारण से उन्होंने जूलियस सीजर का असैसिनेशन कर दिया। ये जूलियस सीजर की इमेज है, एक स्टैचू है बल्कि उनका, आपको ये ध्यान रखना चाहिए। ये स्टैचू आप फ्यूचर में और भी बहुत जगहों पे देख रहे होंगे। An extended period of political instability and social unrest followed, which culminated in the demise of the Roman Republic and the advent of the Roman Empire. एक extended period चला किस चीज़ का? Political instability थी उस पीरियड में और social unrest था। Uh, followed which culminated, जिसकी वजह से रोमन एम्पायर, uh, या यूँ कह लो, uh, रोमन रिपब्लिक का जो डिमाइस हो गया, यानी उसकी, uh, मर गया वो रोमन <laughs> रिपब्लिक, ठीक है, वो कम्प्लीटली डिक्लाइन कर गया, ख़त्म हो गया। After his death, Julius Caesar की डेथ के बाद क्या हुआ? जो जूलियस सीजर के नेफ्यू था ऑक्टेवियस, उसने खुद को डिक्लेयर कर दिया दी एम्परर इन 27 बीसीई में। अ, उनकी जब डेथ हुई 44 बीसीई में, उसके बाद उसका जो नेफ्यू था उसने 27, 27 बीसीई में सीजर, अ, सीजर का जो नेफ्यू था ऑक्टेवियस, उसने खुद को ही खुद ही, अ, एम्परर डिक्लेयर कर दिया। और उन्होंने, उसने कौन सा टाइटल लिया? ऑगस्टस का टाइटल लिया। आप ऑगस्टस नाम बहुत ज़्यादा हिस्ट्री में पढ़ोगे आगे। He became the first Roman emperor, ये रोमन के पहला एम्परर बने। During his reign of 40 years, 40 साल उन्होंने रेन किया, रूल किया रोम पर। ही स्टैब्लिश्ड पीस, उन्होंने पीस स्टैब्लिश किया, स्टेबिलिटी लाए, वो जो इंस्टेबिलिटी थी uh, उसको ख़त्म किया। इंस्टेबिलिटी तब होती है यार, देखो, uh, कोई एक पावर नहीं है जो आपको बता सके कि आपको क्या करना है। सो ये गवर्नमेंट नहीं थी कोई भी। सो जब गवर्नमेंट नहीं होगी तो, अ, लोगों के जो प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व नहीं होंगे, बल्कि प्रॉब्लम्स बढ़ती जाती है बहुत हद तक, ठीक है। तो जो इंस्टेबिलिटी थी उसको स्टेबिलिटी में उन्होंने बदला। अ, जो ब-, अपना बाउंड्रीज ऑफ हिज एम्पायर को एक्सटेंड किया, मतलब जो एम्पायर उसको और बढ़ाया और जगह अपनी टेरिटरी में लाए, और इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी को प्रमोट किया। यानी इस दौरान जब वो रूल कर रहे थे तब उनको, अ, ज़्यादा अच्छी खासी वेल्थ मिली, ठीक है। प्रॉस्परस, अ, या यूँ कह लो प्रॉस्पेरिटी के टर्म्स में वो बहुत ज़्यादा ग्रो किए। Roman empire finally came to an end. Roman empire कब खत्म होने को आया? In the fifth century CE after it succumbed to the repeated attacks by the barbarian tribes. Barbarian tribes के जो रिपीटेड अटैक्स थे उसको जब सकम किया गया तो रोमन एम्पायर एंड, यानी उसको ख़त्म पे आ गया अपनी। So that's all for this chapter. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी then do get a thumbs up, share it with your friends, and also don't forget to subscribe my channel. One thing very important, जो ये इससे मैंने आपको पढ़ाया, अगर आपको इसके नोट्स चाहिए then do tell me in the, uh, comment section, बल्कि, uh, आपको इस वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये सारे नोट्स मिल जाएंगे। मैं आपको ये यूज़ करने को इसलिए बोल रही हूँ, सारी आपकी बुक की लैंग्वेज है पहली बात तो।
इमेजेस बुक से अच्छी हैं, क्लियरर हैं। So yeah that's all for this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी then do give it a thumbs up, share it with your friends and also don't forget to subscribe my channel. साथ साथ एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको बताना चाहूँगी, अगर जिस, अ, चीज़ों से मैंने आपको ये पढ़ाया है, ये जो नोट्स हैं, अगर आपको ये नोट्स चाहिए तो you can get it through a link in the description, uh, description box में लिंक दी गई है, आप उसको उस पर जाके यहाँ से नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। और इन नोट्स का फ़ायदा ये है कि आपके बुक में जो पैराग्राफ्स में दिया गया है वो चीज़ नहीं है यहाँ पे, और साथ साथ इमेजेस भी बहुत ज़्यादा क्रिएटिव सी मैंने लगाने की कोशिश करी है। So they will be helpful for you. If you want to download them, the link is there in the description. अगर आपको कोई भी class 6 का चैप्टर पढ़ना हो, किसी भी सब्जेक्ट का हो, then I am there. आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। I will, uh, try my level best कि मैं जल्द से जल्द आपको वो चीज़, uh, उस चैप्टर की वीडियो प्रोवाइड कर पाऊँ। So until next video, bye bye and take care. I'll see you soon in my next video.